नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप The India Top देखना शुरू कर चुके हैं। आज बिहार के लिए एक बड़ा दिन है क्योंकि एक तरफ जहां nitish kumar अपने 15 साल बेमिसाल की गाथा गाने वाले हैं, वहीं दूसरी तरफ आज राजद में लालू प्रसाद यादव 4 साल बाद जाएंगे और लालटेन जलाकर, जो 6 टन का लालटेन जलाकर वो एक नई तरह के मैसेज देने की कोशिश करेंगे। ऐसे में tejashwi yadav जो है लगातार cm nitish kumar पर कई सवाल खड़े कर रहे हैं। उन्होंने ट्विटर पर कई ऐसे ट्वीट किए हैं जो अब वायरल हो रहे हैं। उन्होंने रोजगार के मुद्दे पर cm nitish kumar को घेरा है और कहा है कि आप मुझे बुलाइए, मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह बिहार में युवाओं को रोजगार देना है, कैसे उनको रोजगार से जोड़ना है। चलिए आपको विस्तार से बताएंगे कि दोनों पक्षों की ओर से किस किस तरह के बयान दिए गए हैं। आपको बता दें कि अभी से कुछ देर पहले tejashwi yadav ने 16 वर्षों के जो है मानकों पर राज्य को फिसड्डी साबित करते हुए एक इस तरह के बयान दिए जिसमें उन्होंने लिखा है कि 16 वर्षों से सभी मानकों में राज्य को फिसड्डी साबित कर देश में बिहार को सबसे निचले पायदान पर पहुंचाने वाले तीसरे नंबर की पार्टी के देश में एकमात्र मुख्यमंत्री आज अपनी नाकामयाबी का जश्न फ्लोर मना रहे हैं। उसके बाद आपको बता दें कि हमने अब इसका पहले भी जिक्र किया था कि किस तरह उन्होंने सवालों के घेरे में रोजगार के मुद्दे पर जो है nitish kumar को घेरने की कोशिश की है। उसमें उन्होंने कहा है कि आप कलम एक और कॉपी लेकर हमें खुद बुलाइए, मैं बताऊंगा कि कब, कितना, कैसे और क्यों और कहां बिहार के युवाओं को नौकरी व रोजगार देना है, कैसे आईटी पार्क उद्योग धंधे लगाने हैं, कैसे क्लस्टर बेस्ड इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट करना है। बिहार को अब आपकी संकीर्ण और कालग्रस्त सोच नहीं चाहिए। इस तरह के बयान जो है उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर जारी किए हैं। इसके बाद आपको बता दें हम कि कई और भी मुद्दे हैं जिन पर tejashwi yadav ने सरकार को घेरने की कोशिश की है। ऐसे में JDU प्रवक्ता नीरज कुमार जो है उन्होंने भी कई आरोप जो है tejashwi yadav पर लगाए हैं और ये कहा है कि इनकी पार्टी जो है वो सिर्फ अपनी संपत्ति संचय कर रही है। चलिए विस्तार से आपको बताते हैं कि क्या कुछ दोनों पक्षों की ओर से कहा गया है। तो आपको बता दें नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav अब मुख्यमंत्री नीतीश को ज्ञान दे रहे हैं। तेजस्वी ने कहा है कि एक कॉपी और कलम पास रख लीजिए और मुझे बुलाइए, मैं बताऊंगा कि कैसे रोजगार देना है। इसको लेकर पूर्व मंत्री और JDU के प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा है कि अपने परिवार के लोगों को भी लालू प्रसाद ने नहीं बख्शा। tejashwi yadav की मां और पिता ने रोजगार के लिए जो जमीनें लोगों से ले ली हैं वह सभी को लौटा दें। लालू जी के भाई मंगरू राय के पोते की पत्नी गुंजन यादव के शिक्षक काउंसलिंग हुई है, पूछिए कैसा लगा है और क्या है। लेकिन tejashwi yadav के नाम से तो जमीन अर्जित की गई है, तरुण यादव के नाम से भी जमीन लिखवाई गई है। उन्होंने कहा है कि पिता की लालू यादव को 2005 से राजनीतिक ब्लड प्रेशर है, बेटा ने तो शुरुआत की है। कहा है कि tejashwi yadav रोजगार सृजन की बात करते हैं, यह लोग तो अपनी संपत्ति सृजन करने वाले लोग हैं। ऐसे में जो है नीरज कुमार ने भी बड़े आरोप tejashwi yadav पर लगाए हैं कि वो सिर्फ दिखावे के लिए रोजगार की बात करते हैं, वो रोजगार के लिए कुछ काम नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपनी संपत्ति को और बढ़ाने का पूरा लालू परिवार काम कर रहा है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि आज जहां दोनों तरफ जो है नई शुरुआत की जा रही है। एक तरफ Nitish Kumar जो है 15 साल बेमिसाल और 15 साल बनाम 15 साल के तर्ज पर अभियान चलाने वाले हैं, बिहार में अपनी उपलब्धियों को गिनाने वाले हैं कि किस तरह 15 साल में बिहार में काम हुआ है। वहीं आज कई सालों बाद लालू प्रसाद यादव राजद कार्यालय जाएंगे और लालटेन जलाकर राजद कार्यालय को प्रकाशमय करेंगे। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि आगे किस किस तरह के बयान दोनों ही पार्टियों की ओर से एक दूसरे पर लगाए जाते हैं। आपको क्या लगता है? आप भी अपने सुझाव हमें कमेंट के जरिए दे सकते हैं। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और ऐसे अन्य तमाम खबरों के लिए बने रहें The India Top के साथ। धन्यवाद।